Hello everyone, welcome to Goldy's Tasteful Kitchen. और हम आज आपके लिए लेकर आए हैं एक हेल्दी सैलेड, और वो है काबुली चना से बनने वाला सैलेड जो फुल ऑफ प्रोटीन्स है। इसमें प्रोटीन है, फाइबर है, बहुत अच्छा है। अगर आप वेट लॉस पे जा रहे हैं तो उसके लिए भी एक बाउल ये डिनर या लंच में आप ले सकते हैं। तो ये देखिए, मैंने लिया है काबुली चना और इसको मैंने ओवरनाइट सोक किया। 1 कप लिया, उसको अच्छे से वॉश किया, ओवरनाइट सोक किया और बॉईल कर लिया है। आपको बॉईल करना मैं पहले बता चुकी हूँ। मैंने बहुत सॉफ्ट ये कर लिया है। देखिए, बहुत सख्त नहीं होना चाहिए, क्योंकि जब आप ऐसे बिखरा बिखरा अगर आपको लगेगा ना तो भी आप वाटर स्ट्रेन कर लें और ये थोड़ी देर में बिल्कुल ठंडा होके ऐसा बन जाएगा। हम गरम गरम नहीं बना रहे हैं, इसको मैंने ठंडा कर लिया है। और ये लिया है मैंने आधा नींबू जिसका रस हम डालेंगे। ये अदरक है जिसके जूलियंस मैंने कर लिए हैं, 1 इंच अदरक के जूलियंस हैं ये। एक प्याज को मैंने बारीक चॉप कर लिया है, ये देखिए, एक प्याज को बारीक चॉप कर लिया है। ये एक हरी मिर्च है, 1 से 2 जितनी आप खाते हैं यूज कर सकते हैं। 2 टेबलस्पून कटा हुआ फ्रेश धनिया है। और ये मैंने एक खीरा बारीक काट लिया है, एक टमाटर बारीक काट लिया। ये मैंने चॉपर में चॉप किए हैं, इसलिए आपको बहुत बारीक दिख रहे हैं। आप चाहें तो इसको बारीक हाथ से काट सकते हैं। ये मैंने मसाले लिए हैं। सफेद नमक मैंने बॉईल करते हुए चने में डाला है, तो काला नमक लिया है आधा चम्मच, 1 चम्मच भुना हुआ जीरा है, आधा चम्मच Garam masala है, 2 पिंच ब्लैक पेपर पाउडर है और ये आधा चम्मच चाट मसाला है। उसके बाद ली है मैंने ये फ्रेश हरे धनिए की चटनी जो मेरे पास बनी हुई है, जो इसके टेस्ट में 4 चांद लगा देगी। अब हम शुरू करते हैं। ये हमने ले लिया है एक बाउल। अब हम उसमें डाल रहे हैं ये 1 कप चना, यानी ये 1 कप मैंने जो भिगोया था उसके बाद भी इतना बच गया है। मैं पहले आपको 1 कप चने से बता रही हूँ, यानी आप सबके लिए अगर सैलेड बना रहे हैं तो आप 1 कप भिगोइए, अदरवाइज आप आधा कप भी भिगो सकते हैं। तो सबसे पहले डालेंगे हम ये हरी मिर्च, देखिए कितना अच्छा लग रहा है। और उसके बाद डालेंगे हम ये प्याज, बारीक कटा हुआ प्याज। और कुछ नहीं है, फटाफट बन जाता है। आप काट के रख लीजिए इनको, फ्रेश रैप में पैक करके रख दीजिए और जब खाना है तब बना लीजिए। ये डालेंगे हम इसमें खीरा, कम ज्यादा आप अपनी मर्जी से ये कर सकते हैं। इसमें डालेंगे हम अब ये सारे सूखे मसाले और नमक आप चख कर देख लीजिए। इसमें डालूंगी मैं थोड़ा सा नींबू का रस फ्रेश नींबू है, इसका रस ये बहुत टेस्टी लगने वाला है सैलेड। ऊपर से डालेंगे हम इसमें 2 चम्मच हरी चटनी, जो ये पुदीना और धनिया की बनी हुई है, तो ये फ्लेवर जो है वो बहुत अच्छा आने वाला है। थोड़ी सी धनिया पत्ती कटी हुई, और ये देखिए कितना कलरफुल ये लग रहा है। जब जितना खाना है उतना फ्रेश बनाइए और सर्व कीजिए। इसको करते हैं अच्छे से मिक्स। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने family friend, bell icon press कीजिए ताकि मेरी लेटेस्ट अपडेट्स आप तक पहुंच सकें। और हमें इसमें थोड़ा सा रेड कलर कम लग रहा है तो अब हम इसमें थोड़ा सा टमाटर और डाल देंगे। सब्जियां आप कम ज़्यादा अपनी मर्जी से कर सकते हैं, जो भी आप ज़्यादा पसंद करते हैं। आप प्याज ज़्यादा पसंद करते हैं तो प्याज ऐड कर दीजिए, टमाटर ज़्यादा पसंद करते हैं टमाटर ऐड कर दीजिए, चॉइस आपकी है। लाइक ज़रूर कीजिए अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आती है। और इसमें डालेंगे हम ये अदरक के जुलियंस, ये ऑप्शनल है, अगर आप अदरक ऐसे पसंद करते हैं तो अच्छा है, मतलब डाल सकते हैं, अगर नहीं पसंद करते हैं तो स्किप कर दें। बाकी इसमें अदरक का फ्लेवर सैलेड में बहुत अच्छा लगता है। तो आइए करते हैं इसकी प्लेटिंग। ये यमी सी चाट बनकर तैयार है। हरी मिर्च मैं ऊपर से थोड़ा सा कटी हुई डाल रही हूँ, ये ऑप्शनल है, अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप स्किप कर सकते हैं। कुछ ये अदरक के जुलियंस हम ऊपर से भी रखेंगे। और इसके बाद हम थोड़ा सा डालेंगे कटा हुआ धनिया। कितना कलरफुल लग रहा है और खाने में टेस्टी है, आप जरूर ट्राई कीजिए। ये डाला हमने धनिया और थोड़ा सा मैं डाल रही हूँ ऊपर से भुना हुआ जीरा पाउडर, जो इसके टेस्ट में चार चांद लगा देगा। और ये बहुत अच्छी सैलेड है, बहुत हेल्दी है, जीरो ऑयल है। ये देखिए, साथ में देंगे Lemon, आप Lemon निचोड़िए और खाइए। Thank you so much for watching my recipe.